वेल्कम स्वागत है आप सबका आपके यूटीब चानल में इस्टी वित मी में और जैसा कि आप सबको पता है कि LIC में बंपर वर्तिया आ रखी है Apprenticeship Development Officers के पदो पर इसे प्यार से ADO के नाम से भी जाना जाता है तो ADO में बंपर वेकैंसी 8,851 में तो करीब करीब साँधे 8,000 में आपके इनडिया के है अब इनके टोटल वागों आठ सोधा जोन आ ओफिस है तो हर जोनल आ ओफिस ने अपनी अपनी वेकैनसी निका ली इस वीडियो में बस हम यही जाने हैं कि किस जोन में और किस किस जोन को भी कई सारी अलग अलग भागों में छेत्रों में डिवाइट कर दिया गया है ठीक है तो उसमें कितनी वेकेंसी, district wise कितनी वेकेंसी हैं इसमें हम सिर्फ आपकी वेकेंसी, आपकी भरतियों का बटवारा देखने वाले किस जिले को कितनी कहां कहां वेकेंसी में लिए ठीक है और इसमें आल इंडिया की बच्चे अपलाई कर सकते हैं North Central Zone जो पढ़ता है इनका, जिनका Head Office कानपूर में है तो इसकी वेकेंसी कितनी है, इसके बारे में हम इसके बारे में देखने वाले हैं अब देखो वेकेंसी हम देखेंगे सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, ये UR का मतलब Unregard मतलब जन्नवाले बच्चे SC का मतलब आप जानते हो, SCC का मतलब यहां होता है, Current Vacancy B का मतलब होता है, Backlog Vacancy Backlog का मतलब यह होता है कि पुराने सालों में जो भरतियां पूरी नहीं हो पाई, वो इस साल फिर Carry Forward हो गई है ठीक है, तो पुरानी यहां Backlog की Vacancy 0 है, तो SC के लिए 23 Vacancy हो गई SC के लिए देखें, Backlog में 0 है, तो SC के लिए सिर्फ यहां पर एक Vacancy है, और OBC के लिए यहां पर Backlog Vacancy 0 और C मतलब Current की 25 Vacancy और EWS आप जानते है, Economy Weaker वाले सेक्षन, तो इसमें क्या होता है कि जनरल में से 10% हा रच्छन दिया गया EWS में अगर आप जो है ना, आपके नगर में जो जैसे की तैसीलदार हो गए, यह डिस्टिंग मजिस्टिड हो गए, यह सब लोग EWS का प्रमाण पत्र आपको देते हैं तो आप अपना प्रमाण पत्र बनवाते हैं, तो आपको इसका Reservation का फाइदा मिलेगा तो आप देखेंगे आगरा में टोटल 99 वेकेंसी, आप ऐसे ही जिस जिले की देखना चाहिए, उस जिले की देख सकते हैं, इलावाद की 95 है ठीक है, गोरखपुर की आप देख सकते हैं, जो की माननी मुख मंत्री योगी जी का एरिया है, तो उसमें 60 वेकेंसी है कानपुर में आप देख सकते हैं, सबसे ज़्यादा वेकेंसी 130, लेकिन इससे भी ज़्यादा मेरेट हमें वेकेंसी हैं, 148 और टोटल कानपुर जोन में जो वेकेंसी है, 1042 वेकेंसी है तो एक बहतरीन वेकेंसी आपकी ये हो जाती है, मैं एक बात अंदर की बताता हूँ, कि इसमें कोई भी बच्चा एक तो आल इंडिया के कंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, कहीं से भी आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है और दूसरी बात इसमें सिर्फ मागा गया है ग्रेजुएट, सिर्फ अगर आप ग्रेजुएट हो, कोई परसेंटेज नहीं चाहिए, कितने भी परसेंट आप इसमें अप्लाई कर सकते हो, हलांकि अगर आपने कभी कोई मार्केटिंग से रिलेट कोई कोर्स किया है, कुछ जनरल इसमेंस कंपनी आगी तो यह सब कंपनियां इसमेंस के छेतर में काम करती थी, आपने देखा होगा कि जोड़ो फिर तुम दो लोगों का और जोड़ो फिर तुम दो लोगों का और जोड़ो, अगर आपने कहीं भी काम किया है, कुछ भी इस तरह का आपने काम किया है आपको selection के chance से ज़्यादा बढ़ जाएंगे और वैसे इसमें मांगा सिर्फ graduate गया है अब आँगे देखेंगे अब आता आपका central zone जो की इनका भोपाल है इसमें वेकेंसियों का बटवार किस तरह से इसमें हम देखें वाले है बोपाल में मैं इनका abbreviation सबका बता चुका हूँ कि B का मतलब backlog, C का मतलब current vacancy तो आप देख सकते हैं बोपाल में unregored के 39 है ठीक है और 14, 12, 16 होगे SC के लिए total vacancy ठीक है और आपकी SC के लिए सिर्फ 19 vacancy है और OBC के लिए 14, 1, 15 vacancy EWS के लिए 9 vacancy, total 98 vacancy भोपाल सेंटर से है ठीक, भोपाल जिले में तो इस तरह आप देख सकते हैं विलाज, पुर, गॉलिय, रिंदोर, जवल, पुर, राइपुर, सतना ठीक है तो आपके सब के सामने vacancy लिए total है 525 vacancy, जनरल वालों के लिए 209 vacancy EWS के लिए 47 vacancy और आपकी SC के लिए आप यहां से दोनों जोड़ सकते हैं ST के लिए आप इन दोनों को जोड़ के और जनर ओवी C के लिए इन दोनों को जोड़ के total vacancy आपकी कुछ इस तरह बनती, आप आँगे बढ़ते हैं अब East Central Journal Office पतना जो की पढ़ता है, पतना में दो जगाओं बाट रखा है, तो आप यहां से देख सकते हैं, 61-61 vacancy है सांबलपुर के लिए इतनी vacancy कटक के लिए इतनी, भोनेसर के लिए इतनी ठीक है, आप भागलपुर के लिए इतनी vacancy, आपके सब के सामने पूरी vacancy लिए आप वीडियो के यहीं पर आप भरियेगा, ठीक है, अब देखो यह नौर्थ जोनल आफिस जोगी दिल्ली में पड़ता है अब दिल्ली में vacancy कितनी इसके बारे में देख लिते हैं थोड़ी सा, दिल्ली को देखो जो इनका आफिस है, वो कहां कहां से बटा हुआ है, अजमेर, अमरिसर, बीकानेर ठीक है, चंडीगर, दिल्ली को तीन भागों में नौन बाट रखा, जैपूर को दो भागों में ठीक है, और जालंधर जोदपूर, करनाल, लुधियाना रोहतक, सिमला, ठीक है, आप वीडियो को पॉस करके, इसमें करम सा वेकेंसी देख सकते हैं, और रिजर्व कैटेगरी की वेकेंसी देख सकते हो, ठीक है, और इस तरह टोटल जो वेकेंसी बनती, 1130 जो आपका दिल्ली का ओफिस है, सबसे ज़्यादा मुझे लगता है इसमें वेकेंसी, 1130 का सबसाब की वेकेंसी होने वाली है, ठीक है, तो ये बात हो गई, दिल्ली वालों के लिए, और थोड़ा सा हमारी सीटों को बटवा रहा है, आप वीडियो को पॉस करके इस अच्छे से देख पाएंगा, अब आगे चलते हैं, अब हम बढ़ते हैं, इस्टन जोनल ओफिस, इनके कोलकाता में, ठीक है, तो इसमें देखेंगे, कौन-कौन सी, कहा-कहा, किस जिले में कितनी वेकेंसी है, तो आप यहां से देख सकते हैं, सिल्चर, तो आप अपने जिले हिसाब से सारी वेकेंसी आप यहां से देख लिजे सामने, टुटल 922 वेकेंसी हैं इसमें, अब थोड़ा और आंगे बढ़ते हैं, आठों जो इनके जोनल ओफिस आठ हैं, उनके सब में देख रहे हैं, अब हम साउथ की तरफ चलते हैं, साउथ सेंटल जोनल ओफिस जो की हाइदराबाद में पड़ता है, तो इसमें कितनी वेकेंसी हैं, इसके बारें भी थोड़ा से देख लेते हैं, अच्छी खासी वेकेंसी हैं, इनके लिए भी, कड़ापा कर के जगा है, डिश्टिक है, उसमें 102 हैं, हैदराबाद में 101 वेकेंसी है, ठीक है, आप यहां से नेलोर में, ठीक है, बैंगलोर में, बैंगलोर, बेलगम, धरवाड, मैसूर, ट्राइथपूर, उडबी, तो टोटल 1215 वेकेंसी बनती है, हैदराबाद के जो इनका जोनल ओफिस है, साउथ का, अब इसके बाद और अगले जोनल ओफिस की तरफ बढ़ते हैं, मुंबई के जो इनका वेस्टन जोनल ओफिस है, इसका मैने एक डिटेल वीडियो बनाए, आप जाके वहां पर देख सकते हैं, तो इसमें जो वेकेंसी है, टोटल आप यहां से देख सकते हैं, 1753 वेकेंसी, अभी तक की हाइ इस निकली सबसे आदा मुंबई के जोनल ओफिस में देख सकते हैं, गोवा, कोलाप और मुंबई, नागपुर, नासिक, पुने, राजकोड, सूरत, ठाने, वडोदरा वगएरा, तो एक बड़ी बेहतरीन देखो, मुंबई में सिर्फ 452 वेकेंसी, तो एक बेहतरीन वेके देखते हैं, इसके बाद हम सारे हो जाएंगे, अपने आठो, चेनई, कोईमेटूर, आप देख सकते हैं, कोटैम, सलेम, मदुरे, ठीक है, पुरम, वेलोर, टोटल 1257 वेकेंसी, आप यहां से टोटल वेकेंसी अपने डिश्टिक की देख सकते हैं, ठीक है, तो उमीद करता हूँ, आपके सारी वेकेंसी वाला जो डाउट था बच्चों को, कि कहां-कहां, किस जिले में कितनी वेकेंसी, किस जोनल ओफिस में कितनी वेकेंसी हैं, इसके बारे मैंने आपको बता दिया, ठीक है, अब मैं आपको जो एक सलेवस का, इसके सलेवस का, एक डिटेल वीडि आप इसकी PDF भी इसी वेबसाइट पर जाकर चक कर सकते हैं, इसका स्लेवस वगर आपको इस वेबसाइट पर मिल जाएगा, और इंपोर्टन बात बताओं मैं आपको, कि इसका जो स्लेवस है, हर जोर्नल आफिस का सेम है, एक जाम पैटन बिल्कुल सेम है, और एक अंदर की ब बताई देते हैं, दूसरी केटेगरी वो है, जो इंप्लोईज हैं इसके, जो इसमें करमचारी है, जो इसमें काम करते हैं, लाइसी में ठीक है, जने सेलली मिलती है, एजेंट को सेलली नहीं मिलती है, एजेंट जितनी पॉलिशी करवाएगा, जितने लोगों को लेके आए होता है कि इतना प्रेसे तुम्हें जो ना मुनाफ़ा मिलेगा एक पॉलिसी करवाने पर इसके बाद जो तीसरा है यह अधर कैटेगरी अधर कैटेगरी अब देखो बच्चो अगर कोई एजेंट है लाइसी का तो इस कैटेगरी की तरह फॉर्म भरेगा ठीक है और जो करमच है उन्हें सिर्फ मैंस एक्जाम देना है और मैंस बेवी ने काफी ज्यादा छुट मिली और जो अधर कैटेगरी के बच्चे इन्हें क्या पहले तो यह प्रेजाम देंगे यह मैंस देंगे डिन आपका एक होगा इंटरव्यू फिर आपका एक होगा मेडिकल तो आपकी य यह चार है और जो आपकी है इसमें आपका मेंस हो जाएगा फिर आपका एक इंटर्व्यू फिर आपका एक मेडिकल ठीक है तो इस तरह आपकी एजेंट और कर्मचारी वालियों के लिए यह जो मुख्य अंतर था वेकंसी मैंने आपको बता दिया है ठीक है और उमीद करता आपकी जो अना वेकंसी से बटावारे के रिलेटेड जो भी डाउट रहे होंगो आपके क्लियर हो गए होंगे आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं सलकारीसलवस.com हम आप से मिलते हैं अगले वडियों तब तक के लिए वंदे मात्रम